मोहनदास करमचंद्र गांधी का जन्म 2 अक्टूबर 1869 में हुआ था। गुजराती हिंदू मौत गया बनिया पोरबंदर काठियावाड़ तट पर। उनके पिता का नाम करमचंद्र गांधी और उनकी माता का नाम पुतलीबाई था। उनका विवाह कस्तूरबा गांधी के साथ हुआ था। गांधी जी के पिताजी करमचंद्र उत्तमचंद गांधी पोरबंदर के दीवान थे। गांधी जी जब नौ साल के थे तब अपने साथ पास के स्कूल राजकोट में जाते थे और वह वहाँ अर्थमेटिक, हिस्ट्री, गुजराती लैंग्वेज और जियोग्राफी पढ़ते थे। जब वह तेरह वर्ष के हुए तो उनकी शादी चौदह वर्ष कस्तूरबा बाई से हुआ। जब वह अठारह वर्ष के हुए तो अहमदाबाद के हाई स्कूल से वह ग्रेजुएट हुए। जनवरी 1888 वह सा सामलदास कॉलेज में उनका नाम आया, जो कि भावनगर स्टेट में है। वह अपनी बैरिस्ट्री की पढ़ाई यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन से पूरी की। 1950 में Mahatma Gandhi साउथ अफ्रीका से वापस आ गए। 1917 में वह चंपारण मूवमेंट के लिए लड़े। अपने पसंद की फसल की खेती करने की स्वतंत्रता के लिए किसान सुरक्षा के लिए मांग की। 1980 में खेड़ा आंदोलन और अहमदाबाद में श्रमिक आंदोलन। अहमदाबाद में कपड़ा मिल मजदूरों के लिए बेहतर काम करने की स्थिति और उनकी फसल की विफलता पर करों की छूट की मांग। 1919 Rowlatt Satyagraha. जीवन एक ठहराव पर आता है। सभी दुकान बंद होने और स्कूल बंद होने के कारण बंद के जवाब में। 1919 Jallianwala Bagh हत्याकांड। जब एक ब्रिटिश ब्रिगेडियर ने अपने सैनिकों को आदेश दिया, राष्ट्रवादी बैठक में आंख खोलने का आदेश दिया था। अमृतसर में एक खूनी हमला हुआ, 400 लोग मारे गए। 1921 non cooperation, असहयोग और खिलाफत आंदोलन। गांधी जी ने ब्रिटिश शासन के साथ एक अभियान का आह्वान किया। भारतीयों से कहा गया कि वे स्कूल, कॉलेज और लॉ कोर्ट में जाना बंद करें और कर का भुगतान ना करें। खिलाफत आंदोलन में जिसने दो प्रमुख धर्म समुदाय हिंदू और मुस्लिम को खिलाफत करने की मांग की थी, मोहम्मद अली और शौकत अली ने नेतृत्वहीन में सामूहिक रूप से शासन लाया गया। खिलाफत को पर्याप्त क्षेत्र के साथ छोड़ दिया जाना चाहिए ताकि वह इस्लाम फेथ की रक्षा कर सके। मार्च 1922 से फरवरी 1924 में गांधी जी जेल में थे और वह फरवरी 1924 में वह रिहा हो गए।
गांधी जी अपना आधा समय चरखे पर काम करते थे। कताई के कार्य ने गांधी जी को पारंपरिक जाति व्यवस्था के भीतर व्याप्त सीमाओं को तोड़ने की अनुमति दी। गांधी जी खादी पहनना पसंद करते थे। 1928 बरडोली में किसान आंदोलन सभी सफ़ेद साइमन कमीशन के विपरीत एक अखिल भारतीय अभियान था। कॉलोनी में स्थितियां जानने के लिए इंग्लैंड से भेजे गए गांधी जी ने एक किसान सत्याग्रह किया। साइमन कमीशन ब्रिटिश से सात संसदों का एक समूह था जिसने भारत भेजा गया था। 1928 संवैधानिक सुविधाओं का अध्ययन करना और सरकार को सिफारिशें देना। 1929 दिसंबर कांग्रेस ने लाहौर शहर में अपना वार्षिक सत्र आयोजित किया। पूर्ण स्वराज ने लाहौर कांग्रेस में कांग्रेस के लक्ष्य के रूप में स्वीकार किया। 1930 सविनय अवज्ञा आंदोलन दांडी मार्च। 12 मार्च 1930 को नमक मार्च गांधी जी ने साबरमती से अपने आश्रम के लिए चलना शुरू किया। गांधी जी ने कानून की नज़र में खुद को अपराधी बना लिया था। गांधी जी ने कहा कि स्वराज के लिए आपको उन गलत के लिए संशोधन करना चाहिए जो आपने अशुद्ध के लिए किया था। 1939 सितंबर कांग्रेस मंत्री ने गांधी जी का इस्तीफा दे दिया और नेहरू जी ने हिटलर और नाजी दोनों को हद से देखा। यदि युद्ध में अंग्रेज भारतीय स्वतंत्रता को देने का वादा करते हैं तो वे युद्ध के प्रसार के कांग्रेस का समर्थन करते हैं। अक्टूबर 1939 में पंजीकृत कांग्रेस मंत्री के विरुद्ध में प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया गया था। 1942 भारत छोड़ो आंदोलन शुरू। यह गांधी जी का ब्रिटिश सरकार के खिलाफ तीसरा बड़ा आंदोलन था। यह एक जन आंदोलन था। गांधी जी फिर जेल गए थे। 6 जून 1944 को गांधी जी जेल से रिहा हुए। 15 अगस्त 1947 को भारत ने स्वतंत्रता दिवस मनाया। आज़ादी के लिए उन्होंने जितनी लंबी संघर्ष किया था, आज़ाद भारत ने एक स्वतंत्र और एकजुट भारत के लिए एक लंबी लड़ाई लड़ी थी। 30 जनवरी 1948 की शाम को उनकी दैनिक प्रार्थना सभा में गांधी जी की नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर हत्या कर दी थी।
Thank you for watching my video.